डक्तर भीमराव अम्बेदकर मेरे लिए भोगवान के समान है भीमराव अम्बेदकर कुछ ऐसे किये थे जिसके लिए मैं आपके सामने खड़ी हूँ मेरे लिए हर्ष का विश्व है कि आज मुझे डक्टर भीमराव अम्बेतकर के नाम पर स्तापित बाबा साय भीमराव अम्बेतकर विश्व भी दाले के दिखांक समारों में भाग लेने का अपसर प्राप्त हुआ भीम्राव, डॉक्टर भीम्राव अम्बेदकर मेरे लिए भगवान के समान है भीम्राव, अम्बेदकर कुछ ऐसे किये थे जिसके लिए मैं आपके सामने खड़ी हूँ मैं आज डिग्री पुरसकार और सुर्ण पदप्राप्त काने वाली सोभी छात्र छात्राओं को बधाई देती हूँ मैं इस विश्वविद्धालाई के सच्चो और हरीत परिशर में आकार बहुत प्रभावीत हूँ मुझे ये दखकर प्रसंता हुई है कि इस विश्वविद्धालाई का बतावरों पर्यावरों की अनुकुल है विश्वविद्धालाई का परिशर अंतराष्ट ग्रीन बिल्डिंग मनों को पर आधारीत है नो मोटर भेकल दे और बाइसाइकल बेंक जैसी प्रयास भी सरानिय है नोबिन्तम प्रद्धगी की का उपयोग करने तो था विद्धात्यों के ज्ञान और कोशल को बढ़ाने के लिए ये विश्विद्धालाई देश के कोई प्रोमुक संस्तानों जैसे सेंट्राल ड्रोक रिशर इंस्टिचूट एन आई पी ई आर राइवलेरी और आई आई टी बी एच यू के साथ सोहयोग करके आगे बढ़ रहा है मैं इसके लिए आप सबकी सरहाना करती हूँ बाबा साहिब आमगेतकर के जिवन में जितना संघर्ष था उतनी ही उनकी उल्लक नियवी कार्यत था बच्पन से ही मेधावी छात्र रहे डक्टर आमगेतकर ने उनेक चुनोतियों और बधाओं का सामना करते हुए देश भी देश में स्रेश्ट सिख्खा हासिल की एक प्रसिद्ध बिद्वान मानवितिकार कार्य करता और कुशल वकिल होने के साथ साथ वे सतंत्र भारत के संभिधा निर्माता और देश के पहले कानुन मंत्री भी थे अपनी दुर्दिस्तक के दारा उन्होंने अपनी व्यक्तिगोत उपलब्धियां का इस्तेमाल और समाज को इलाणे दू वेबस्ताओं और प्रक्रियां को सुधारने के लिए किया उनका जीवन मुल्यों और सिधान्तों पर आधारित था उनके आदर्स और मुल्यों से प्रेरना लेकर आप सो कठिन से कठिन लख्यों को भी साध कर सकते हैं देवियों और सोजोनों काल ही मैंने यूपी ग्लोवाल इन्वेस्टर्स समिट के समापन समार हमें भाग लिया एसमिट देश और प्रदेश में एक नई उर्जा के संचार का संदेश दे रहा है इससे नीबेशों और बापैर के लिए अनुकुल बतावरण बन रहा है आज मैं यहां से अपिल करना चाहूंगी कि आप सोब सिख्या को इस अनुकुल बतावरण से जोड़े हामारे विश्व बिद्व लईको एक एसिक केंद्रों के रूप में बिक्सित करे जहां जोनकुलाण के लिए नई-नई अनुसंधान किया जाए फोर्थ इंडस्ट्रियाल रिवोलुशन के हब बने स्टार्टाप के लिए इंक्यूबेशन सेंटर बने मुझे हादिक प्रसंता होगी योदि हमारे शिक्षण संस्तान देश और प्रदेश में नई-क्रांती और समाजिक संपन्नता और संता के संदेश भाग भी बने आज भारत विश्व का तिसरा सबसे बड़ा स्टार्टाप इको सिस्टम बला देश है सभी सिक्षण संस्तानों विशसरूप से विश्व बिदालें और टेक्निकी सिक्षण संस्तानों से ए अपिक्षा है कि ए इस इको सिस्टम का भर पूर लाब उठाए और अपने विद्धातियों को रिशर्च और इनोवेशन के लिए प्रसाहिद करे उनका ये प्रयास भारत को इनोवेशन और टेक्नोलोजी में एक ससर्थ राष्ट बनाने में महत्त पूर्ण योगदान देगा राष्ट्यों सिख्षानती 2020 में भी रिशर्च और इनोवेशन की आवस्चता पर जोर दिया गया है कोशल अधरित सिख्षा लचली पठ्यक्रमों और बहुँ विशोयक दुरुष्टिकन पर बोल दिने हुए थुथ है तुँ भारत को नोले सुपरपरा बनाने ही इस राष्ट्यों सिख्षानिती का उद्देश है बाबा साहिब भीमराव अंबेतकार विशो विशो विद्दालोई को इस सिख्षानिती को लागू करने में ततपरता दिखाने के लिए मैं बहुत बहुत बढ़ाई देती देवियों और सोजनों बाबा साहिब अंबेतका मनना था की गरीब और जरुरत मंद लोगतक सिख्षा की सुबिधायें पहुंचना एक विशो विद्दालाई का मुल्भूत कत्तब्यों है उनके अनुसार एक सिख्षों सुस्तान को सभी बढ़कों के विद्दातियों के बिना किसी बेदबात के बिना आच्छे सिख्षा देनी चाहिए मुझे बताया गया है कि ए बिश्व बिद्धालोई अनुसुचित जाती और अनुसुचित जोनो जाती के बिद्धातियों को पच्चास प्रसित प्रतिस्वत आरक्षन देकार उनके उत्थान के लिए सरानियों कारियों कर रहा है मुझे बिश्वा से कि बाबा साहिब अम्वेद्धकर के नाम परवना ये बिश्व बिद्धालोई उनके आदर्सों के उनुसार देश प्रदेश में सिख्वा का प्रसार करता रहेगा आज इस विश्व विद्धाले में विर्शा मुंडा स्टूडेंट्स अक्टिविटी सेंटर का पुद्धातन करके मुझे बहुत प्रसंता हो रही है भोगवान विर्शा मुंडा की जिवनी युबाओं के लिए प्रणा का सुरत है मुझे विश्व से की विविन स्पोर्ट्स फैसिलिटी से युगत ये सेंटर स्टूडेंट्स की फिजिकाल फिटनेस के साथ साथ उनके ओल राउंड डेवलोप्मेंट में भी मदद करेगा मैं भोगवान विर्शा मुंदा के नाम पर स्टूडेंट अक्टिविटी सेंटर बनाने के लिए विश्व विद्धालोई की पूरी टिम को बधाई देती हूँ प्यारे बिद्धार्थियों, दिख्ञान सुमार हों, विश्व बिद्धालोई और बिद्धात्यों के लिए एक अत्यन्त महत्तुप्रण अवसर होता है आज के दिन आपको कोई सालों की कड़ी मेहनत का फोल मिलता है ये आपके और आपके परिवार के लिए हर्स, उल्लास और गौर्ब का ख्यान होता है मुझे बताया गिया है कि आज दिख्री लेने वाली बिद्धात्यों में से 42 परसंट लड़किया है साथ ही गोल्ड मेडल पाने वाले भी 60 परसंट छात्रा है मैं सोभी विद्धात्यों को बधाय देती हूँ और बेटियों की विशेश सरहाना कारती हूँ इस अफसर पर मैं उन सोभी अभिभाबों को भी बधाय देती हूँ जिन्होंने आपनी मेहनोत और तपस्चा से देश को इस जुवा सक्ति से धनी किया मैं सोभी सीकोकों को भी सरहाना करती हूँ जिन्होंने आपने मेहनोत और समर्पन से इन छात्रों छात्राओं को ज्यान से समरुद किया आज इस अपस्वर्पोर मैं सोभी बिद्धत्यों से कहना चाहूंगी कि जिवन में आप जो भी बनना चाहते हैं उसके लिए आज से ही प्रयास करें और अपने लख्यों को कभी भी अपने मन मस्तिस्क से दूर ना होने दे आप में से कोई बिद्धर थी प्राइबेट सेक्टर में नोकरी करेंगे कुछ सरकारी से बाव में के जो ये अपने जिवन लख्यों को हासल करने के लिए आभी से सोच रही होंगे कुछ बच्चे इंटर्प्रेनर्स बनेंगे मैं चाहूंगी कि आप में से कुछ बच्चे अच्छे टीचर वा प्रोफेसर भी बने एजुकेशन और टीचिंग एक दुसरे से जुड़े हुए हैं उत्तम सिख्खा वेवस्ता के लिए उत्तम सिख्खकों का होना बहुत ही जरूरी है राष्ट्य सिख्ख्यानेती 2020 भी इस बात पर जोर देती है कि सिख्खकों को सिख्ख्या वेवस्ता में मूलबूद सुधारों के केंद्रों में होना चाहिए इसलिए सिख्खकों और टीचिंग प्रोफेसर शन को पूरा सनमान मिलना जाहिए हमारे होनार चात्रों चात्राओं को तीचिंग को एक प्रोफेसर के रूप में आपनाकार देश के भविश्चो को सुन्दर बनाने में महुँ बहु मुल्यो योगदान देना चाहिए प्यारे बिद्दर्थियों आप सोब एक चुनोती प्रोफेसर प्रोफेसर कानने वाले हों मुझे बिश्व से कि इस बिश्व बिद्दर लेने आपको हार चुनोती का सामना करने और देश की सेवा करने के लिए सक्ष्यम बनाए है आप अपने पूर एक चुमता का उपयोग करें और देश को विकास के पत पर आगे ले कर जाने का संकल्प ले आप सब सिख्या और ज्ञान के बल पर जिवन में सुख खूब उन्नती करें एसा मुझे बिश्व से लेकिन इसके साथ साथ आपने संस्कारों और संस्कूरती से जुड़ी रहना बहुत ज़रूरी है तो भी आप एक सार्थोक और संतोस जनक जीवन जी सकते हैं जो दूसरों के लिए भी प्रणा का स्रत बने अमरुत काल का ये समय